अगर आप लॉन्ज ढूल रहे हो तो मैं आपको बेस्ट लॉन्ज आपको सज्जेस्ट करूंगी जो कि रसोरी गार्डन में है तिल्डी में और यह लॉन्ज है आर्क्यूब मोनेड मॉल में तो गाइज यह जो लॉन्ज दिखाया गया है यह है एक मॉल के अंदर बुक्स का डेकॉरेशन है अंदर बाहर से जब इतना सुन्दर वीव है तो अंदर पता नहीं क्या होगा यहां पे आपको एंट्री करानी पड़ती है और इसके अंदर आपको हुका द्रिंक्स और स्नैक्स वगेरा बहुत कुछ है अंदर खाने का तो हम आपको मैन्यू दिखाएंगे रेट्स क्या है और इस ब्यूतिफुल मॉल विच इन रजोरी गार्डन तो बाहर का व्यू बहुत ही कुपसूरत है तो चलिए इस लॉंच की अंदर के साड में देखिए आप लाइब्रेरी के बुक से इन्होंने बहुत ही अच्छा अंदर से डेकोरेशन करा है अभी तो हम आपको बाहर का व्यू दिखा रहें गाइस अंदर का तो पता नहीं लाजवा होगा लेट्स गो इंसाइड है लॉंच सी दे ब्यूटिफुल प्रिटी व्यू अफ दिस तो लॉंच के अंदर गुषते ही ऐसा फील हो रहा था जैसे इस पूरिये लॉंच के अंदर सिर्फ हम ही है और यहां पे कुछ बोर्ड लगे वे थे मैं फिकर को दुए में उड़ाता चला एवल एवल नाव बलब यहां पे आपको हुका और खाने के बहुत सावे आइटम स्ट्रेंग वगरा सब कुछ था और देखिए इस लॉंच का डेकोरेशन जो कि हम वेस्ट बुक्स को इधर उधर फैंकते हैं इनोंने लोहे के रॉंड से उन बुक्स को एक से एक से टाय करके उसको एकदम स्क्रॉल करके ऐसे लगा दिया है और दोर की शेप में और यह बह बहुत सुन्दर लग रहा था और अंदर से भी बहुती खुबसूरत नजारा था तो आप यहां से ग्यान ले सकते हो कि आपके पास अगर ऐसी बुक्स है जो वेस्ट हो तो आप उसको यूज में लेना चाहते हो तो आप भी अपने घर में इस तरह से डेकोरेशन कर सकते हो और बहुती क्लीन निट लॉंच था एवरिवेर इट वस सो ब्यूटिफुल वाइब और लाइटिंग वेर और बुक्स को इस तरह से देख सकते हो आप उपर भी रूफ में इन्होंने बुक्स को लटका के रखा था मतलब कोई भी किताब को मतलब उन्होंने इस तरह से इस इस तरह से खूब सुर्त पाल इसका था और चेर्स बग़ेरा बहुत ही कुब सऽरत लगी थी अगर फैमिली में आ रहे हो गुरूप में तो बैठ सकती हो और दीन में आप देख सकती हो सब एसा नहीं कि दीन में'M लाइत मी है यह रात को ही लाइटिंग होती है अगर आप इस लांज में आओगे तो आते रहोगे क्योंकि आप गेम्स भी खेलोगे साथ साथ में जब भूख लगेगी तो थर्ड फ्लोर में आप चड़के इस लांज में इंज्वाई कर सकते हो और इतना रश नहीं था आप अपने कपल के साथ में बहुत ही फ्रीली और बिना शरम के यहां पर इंज्वाई कर सकते हो डांस कर सकते हो तो मैं भी यहां पर आई थी और फूब डांस किया था and I was alone with my friend someone friend and बहुत अच्छा लगा था डांस किया था और हमने फूट भी बुक करा था जो कि बहुत ही टेस्ट और बहुत ही फ्रेश फूट था तो आईए देखते हैं और अंदर क्या है इसके अंदर नीचे कि बहुत है कि बहुत है तो दोस्तों यहां पे कुछ प्लेट्स लगी वी है और प्लेट्स में बहुत अजीब अजीब से वर्ड्स लिखे में हैं सक्त लॉंडा घंटा असेक्सी लग रहा था रसोड़े में कौन था वह जो फेमस फेमस जो भी वर्ड्स यूट्यूब चैनल में वगेरा में जो फेमस वर्ड्स है जो सोसेज मेडिया में बहुत ज्यादा वाइरल होए थे तो वहीं सब यहां पे प्लेट्स में लिखे में सब्सक्राइब काच की अगर कोई प्लेट है जो यूजेबल नहीं है तो उसके अंदर भी इन्होंने वेस्ट प्रोडक्ट वेस्ट सीजे जो फैंकने लाइक होती है उसको उठाके इन्होंने बहुत अच्छा डेकोरेशन कराया है मैंने जहां तक नोट करा था ऐसी आसी प क्लेट को उन्होंने लगा लगा के बहुत अच्छी अच्छी नोने कमेंट लिखे हैं जो की हसस के पेट पेट दुखने लग गया था मैं तो पहले इस लॉंच का कोई वीडियो शीडियो बनाने वाली नहीं थी पड़ मुझे यह इतना अच्छा लग रहा था तो मैंने सो आप एउ गए मजब हैं ज्याए मनें हए का शक्राइब है यह लॉंच का व्ड़ी ओ रही है ऑं तो इस तरह से गल तललल ऑ्लल क्या लिखाया पतानिं तो इस तरह से है अच्छे अच्छे मैंने देखिए देखे थे जोभी बिएस प्रोड़क्स थे उनको यूज करें इन् और as you can see हमने हुखका भी पिया था बट मैंने हुखके की कोई वीडियो इसके अंदर डाली नहीं है पता नहीं यार कुछ भी यूट्यूब चाहिए के पता नहीं किया कर देते ही नो लोग तो वेरी ब्यूटिफुल लाउंच है and I will suggest you to come this launch बहुत अदम भी रस नहीं था बहुत ही पीस लगता था बहुत ही मजा रहा है तो चलिए अब देखते हैं इनका मैन्यू मैन्यू में क्या क्या रेट्स लिखावा है आप देख सकते हो मैन्यू को मैंने काफी कलोज से दिखाया है और रेट्स यहां पे सब में लिखे में है चौकलेट ब्राउनी के रेट्स 229 फुटें नट्सेक 229 ओर्यो सेग बहुत सारा है सालसा सेक बहुत तरह तरह के सेक्स है इसके अंदर और समर मेन्यू भी है और हर एक चीज का रेट मैंने आपको सो किया है इस केंटीन का नाम है इंफरफेक्टो केंटीन स्मैस जो की आरकीव मॉल में है और इधर आप देख सकते हो पिजव अगयरा सब कुछ है और सबके रेट मैं आपको दिखा रही हूं और देख सकते हो 299 का है ये थाइ स्प्रिंग रोल्स 229 ऑल डाइटम्स अर रिटन येर तो 200-300 का है ज्यादा महंगा नहीं है यहां पर खाने पिने का और मिनिम्मम प्राइज 299 है उसके बाद तो हायर पे हायर जाता रहेगा जितना मर्जी का लोग चाहे हजार का लोग चाह कुछ है वेज है नॉन वेज भी है यहां आप देख सकते हो रेड डॉट्स लगे में है और मजी की बात है जो मैं खाया वो मैं सैटिस्वाई हूं बिल्कुल हमने खाया था वही थाइ स्प्रिंग रोल इट वस वेरी यम्मी और हम आपको बोलेंगे आप भी अगर यहां आ कि लड़कियों से जादा सो दोस्तो इस सम आफ माइ हाट बीटिफुल सेक्सी पेग्स विचा क्लेक बाइ मैं फ्रेंड इस प्यूटिफुल लांज और इंज्वाट इन्ज्वार्फुल लांज इन पीस्फुल लांज इन वन मॉल यहां स्मैस केमिंग जौन खाना पीना अच्छी लगी तो लाइक करे चैनल पर नहीं आए हो तो सस्क्राइब करें और मीट यू सुन इन दे नेक्स ब्लोग तो चीर्ज और लोव यू और बाइब करसे तो यू बाइब